अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब? इस दुआ के साथ जहाँ रहें जी खुश हैं। और जो है वो मैं बहुत ही सिंपल और सिर्फ घर में पहनने वाले कपड़ों की डिज़ाइनिंग शेयर करने वाली हूँ। अच्छा, मैंने कहा था आप लोगों को ईद से पहले ये वीडियो डाल दूंगी, लेकिन वो कपड़े एक एक दो दो करके आए थे, इसलिए मैंने साथ साथ वीडियो बना ली थी। अब मैंने कहा आप लोगों को एक साथ कपड़े दिखा देती हूँ। और ये बहुत ही सिंपल हैं, चाहे आप सर्दी के कपड़े बनवाएं, गर्मी के कपड़े बनवाएं, लेकिन ये घर में पहनने वाले कपड़ों की डिज़ाइनिंग है। सबसे पहला जो सूट है वो ईद का था, इसलिए वो थोड़ी सी फैंसी डिज़ाइनिंग है, लेकिन बाकी जो है वो मैं किस तरह के मैंने पहनने वाले कपड़े बनवाए हैं उसकी डिज़ाइनिंग मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो चलें जी स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। वन बाय वन मैं आप लोगों को ड्रेस पहन के दिखाऊँगी, नहीं वन बाय वन मैं आप लोगों को सिर्फ ड्रेस दिखाऊंगी, क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा है कि ड्रेस पहनना बहुत ही मुश्किल है। कोई एक आध मेरा ख्याल है मैंने सूट पहना होगा, साथ में उसकी वीडियो लगा दूंगी। तो चलें जी स्टार्ट करते हैं अपनी dress designing.
सबसे पहला सूट है, इसकी डिज़ाइनिंग थोड़ी सी जो है ना फैंसी में आ जाती है, क्योंकि ये ईद का सूट था इसलिए इसको थोड़ा सा डिज़ाइन करके बनवाया था। बाकी जो सारे सूट हैं वो घर में पहनने वाले हैं, लेकिन इसकी डिज़ाइनिंग बहुत खूबसूरत थी और मैंने सोचा इसको भी साथ ही शेयर कर दूं। ओके जी, सबसे पहले ये गला मैंने बोट गला बनवाया था, डीप ज़्यादा नहीं था लेकिन जो है ना इसकी शेप इस तरह थी, ठीक है। उसके बाद इसके ऊपर ये मैंने मोटे वाले पर्ल्स जो मिलते हैं मैंने वो लगवाए थे, ठीक है। और बैक साइड पे आ, ये जो आते हैं ना टसल, एक सेकेंड, ये वाले ये मैंने लगवाए थे बैक साइड पे, ठीक है। तो इससे जो है ना लुक बड़ी अच्छी आती है गले की, स्पेशली बोट गले पे ये बहुत अच्छा आता है। अच्छा, अब ये वाला इधर से देखेंगे आप लोग, आप लोगों को समझ नहीं आएगा कि ये क्या लेस है कि गला है। अच्छा, ये इस तरह का डिज़ाइन बना हुआ था इसके ऊपर और मैंने इसके ऊपर सारी ये लेस लगवा दी है। ये इसके ऊपर लेस लगी हुई है, ठीक है। ये बहुत ही सॉफ्ट सी लेस है, बिल्कुल भी चुभने वाली नहीं है। और बाजू के आगे भी मैंने यही लेस लगवाई है और इधर जो है बाजू के स्टार्ट में मैंने ये बटन मोतपल्स वही लगवाए हैं जो मैंने उधर गले पे लगवाए थे और इस तरह के ये शेप में बनवाए हैं। आप चाहे तो इसको शेप चेंज भी कर सकते हैं और ये बहुत ही खूबसूरत सी लुक नज़र आती है जब आप लोग बाजू पहनते हैं। बाकी ये है इसकी ओवरऑल लुक बाजू की, ठीक है। और बाकी घेरे पे जो है ये मैंने पाइपिंग करवा ली थी। ये सिल्क का मैंने कपड़ा लिया था और उसकी पाइपिंग करवाई थी क्योंकि ये चुभता नहीं है। किया गया जी घेरे पे। अच्छा, ये वाली लेस आप लोगों को आसानी से बाज़ार से मिल जाएगी, लेकिन मैंने ये लेस नहीं लगवाई, मैंने ये खुद बनवाए हैं। जो सिल्क मैंने इधर बैक पे लगवाई है वही सिल्क के मैंने इधर ये designing करवा ली है। और अगर आप लोगों को पसंद है आप बनी बनाई ले लें लेस, बहुत ही आसानी से हर जगह पे आजकल ये अवेलेबल है। ट्राउज़र इसका चेक कर लेते हैं। ओके जी, ट्राउज़र्स का बहुत ही सिंपल सा था और इसके जो है ना इसके ऊपर एंड में बस लगवा दी थी यही लेस जो पूरी शर्ट पे भी लगी हुई है। और मैंने इसको जो है ट्राउज़र को अंदर तक फोल्ड करवाया था।
कपड़ा अंदर फोल्ड करके ज़्यादा लगवाया जाए। चलें जी नेक्स्ट चलते हैं अब अपने casual ड्रेसेस की तरफ़। ड्रेस है ग्रीन कलर का, पैरेट ग्रीन कलर का और इसका गला थोड़ा सा जो है ना वो इसका जो आगे बॉर्डर है मैंने थोड़ा सा शॉर्ट करवाया था और आगे चार बटन रखवा के सिंपल जो है ना वो गोल गला था, बोट गला नहीं था और बैक पे ये वाली जो है ना ये डोरी लगवा दी थी, ये बैक साइड पे इस एक सेकंड इधर, ठीक है। और जी इसके जो बाजू हैं वो है जी इस तरह से सिंपल जो है फुल बाजू में थोड़ा आ रहा है, बिल्कुल एंड तक फुल नहीं है लेकिन फुल ही है और आगे ये राउंड शेप में करके ये लेस लगवा दी है, ठीक है। शॉर्ट है और पीछे से थोड़ी सी लॉन्ग है। अभी आपको नीचे रख के दिखाती हूँ, आपको सही से समझ आ जाएगी। और थोड़ा सा आगे राउंड में है घेरा और पीछे से जो है वो चकोर में है। मैं नीचे रखती हूँ और आप लोगों को दिखाती हूँ। और ये जो है पीछे से इसका चकोर में बनाया है और उससे थोड़ा सा लॉन्ग बनाया है।
इस तरह।
चाहते हैं स्क्रीनशॉट ले लें आप लोग जो है आसानी से अपने टेलर को बता सकें। और इसके जो है ना एंड्स तक सारी जो है वो लेस लगी हुई है। जी ट्राउज़र मैंने सोचा नीचे रख के दिखा देती हूँ कि ताकि ऊपर जो है ना फिर आप लोगों को सही नज़र नहीं आएगा। ये इस तरह से ट्राउज़र का शेप है। अभी एक मिनट, छोटे छोटे इस तरह से कट्स बीच में रखवाए हैं और फिर एक जो है सीढ़ी लेस है, उसके बाद दो प्लेट्स हैं और फिर एक सीढ़ी लेस है। बहुत ज़्यादा फिटिंग में ट्राउज़र नहीं है, थोड़ा सा लूज़ में बनवाया है। बाकी कट्स इसके आगे पीछे सारे हैं और लेस इसी तरह सारी तरफ है। बाकी ऊपर से सिंपल ट्राउज़र है। जी दूसरा बहुत ही सिंपल सा ड्रेस है। ये ऊपर से इस तरह का गला बना हुआ है। अच्छा, जो गोल गले वाली वीडियो उसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि इस तरह का गला जो है ना वो बहुत ही कंफर्टेबल लगता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा चौड़ा भी नहीं होता, थोड़ा सा वी शेप में भी आ जाता है। और आपके अगर गोल फेस है, लंबे वालों पे तो अच्छा लगता है, गोल फेस वालों पे भी ये बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। इस तरह से बनवाया, हल्का सा बीच में जो है ना वो पट्टी लगवा दी, कोई लेस कुछ भी नहीं लगवाया क्योंकि गर्मी भी है। और साइड्स पे बस इसके जो है ना शर्ट की पट्टी आ रही है और सिंपल जो गला है वो इस तरह से बन गया रखा है। और मैंने जो है सिंपल इसके जो एंड्स पे वो पाइपिंग करवा ली थी और जो बाजू है वो इस तरह से है, खुला सा बाजू है और दरमियान में ये वाली लेस लगवा ली है जो बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगी और शटल लेस ही लगवाई है घर में। ओके जी, ट्राउज़र इसका बहुत ही प्यारा रखा है क्योंकि शर्ट थोड़ी सी सिंपल में थी तो ट्राउज़र पे मैंने थोड़ा सा इसको किया है, जो है ना ये ले सकते हैं। ट्राउज़र के अंदर बहुत ही अच्छी सी लुक आती है रेडीमेड वाली और ये लगवाई है। और उसके बाद इसके अंदर तीन प्लेट्स रखवाई हैं, दो प्लेट्स रखवाई हैं, फिर ये लेस है और फिर दो प्लेट्स और एंड में ये वाली लेस लगवाई है, ठीक है, इस तरह से।
चलें जी आगे वॉइस ओवर कर लेते हैं। अच्छा ये मैंने सिंपल कपड़ा लिया था प्रिंटेड में और फिर इससे तकरीबन तीन मीटर मैंने कपड़ा लिया था और इससे मैंने जो है ये ए लाइन में फ़्रॉक बनवाई थी और दरमियान में मैंने जो है वो बॉडी अलहदा से बनवाई थी, ऊपर वाला यानी हिस्सा अलहदा और नीचे वाला अलहदा, दरमियान में जो है जोड़ आ जाता है। और जहाँ पे जोड़ डलवाया था वहाँ पे जो है ना वो मैंने दरमियान में सिर्फ थोड़ी सी पाइप चुनट डलवाई थी, सारी फ़्रॉक पे नहीं डलवाई, सिर्फ दरमियान में थोड़ी सी करके, और बाकी दोनों साइड पे लंबी करके मैंने लेस लगवा दी थी। और ये भी लेस बहुत ही सॉफ्ट थी, बिल्कुल भी चुभने वाली नहीं थी। आप लोग इजीली जो है ना ये गारमेंट ड्रेस पहन सकते हैं, बहुत ही सॉफ्ट से था। और एंड पे भी यही लेस लगवा ली थी और फ्लेयर इसका काफ़ी अच्छा सा बन गया था। कोई मुझे ज़्यादा कपड़ा नहीं लेना पड़ा, सिर्फ तीन मीटर में ये काफ़ी अच्छी सी बन गई थी। और बाजू पे भी हल्का सा फ्लेयर है और दरमियान में जो है वो मैंने ये लेस लगवा ली है और गले पे भी जो है ना वो मैंने टसल लगवाए थे। बाकी ओवरऑल लुक आप लोगों को नीचे रख के दिखा देती हूँ, आप लोगों को सही तरह से नज़र आ गया होगा। इस तरह से आप लोग चाहे तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं ताकि आप लोगों को आसानी हो जाए। चलें जी अब चलते हैं नेक्स्ट ड्रेस की तरफ। अच्छा ये सिंपल थ्री पीस सूट था, ठीक है, इसके लिए कोई एक्स्ट्रा से कपड़ा नहीं लिया। और इसकी अंगरखा स्टाइल में जो है मैंने फ़्रॉक उसी तरह से बनवाई है, ए लाइन शेप में, साइड से बंद है और घेरा आप लोग देख सकते हैं कि ठीक ठाक है, मतलब बहुत ज़्यादा फ्लेयर भी नहीं है इसमें, लेकिन पहनने में बहुत खूबसूरत लगता है। अभी साथ में मैं वीडियो अटैच कर दूँगी, आप लोगों को सही तरह से डिज़ाइन समझ आ जाएगा। और अंगरखा स्टाइल में मैंने ये बनवाई है और ये छोटे छोटे जो है वो डोरी वाले बटन मिलते हैं, ये वाले मैंने लगवाए हैं, तकरीबन बारह बटन थे और ये लगवाए हैं। और एंड में जो है वो कट लगवा दिया था ताकि थोड़ा सा जो है ना वो बटन भी ना लगें और थोड़ा सा खुला हुआ नज़र आए, ठीक है, ताकि फ्लेयर थोड़ा सा ज़्यादा हो जाए। उसके बाद बाजू पे दरमियान में मैंने सीढ़ी लेस लगवाई थी, बाकी प्लेन बाजू थे। और एंड पे भी जो है ना घेरे पे भी मैंने शटल लेस लगवा दी थी। बाकी पर्पल कलर की पाइपिंग ले ले ली थी डार्क कलर में। बाकी ट्राउज़र पे भी वही लेस लगवा के प्लेट्स डलवा लिए हैं। ओके जी, उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अभी तक के लिए दें हनी को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।